नमस्कार साथियों, मेरा नाम मनोज है और आप देख रहे हैं दृश्य कला। दृश्य कला की सेशन में आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है राजस्थानी चित्रकला शैली के अंतर्गत जो अलग-अलग उनके शैलियों की उपशैलियां हैं उनके बारे में बात करेंगे। हालांकि इससे पहले हम लोग उनके थोड़े से परिचय को देखे थे, उनमें चित्रों को कैसे पहचान करें उनके बारे में थोड़ा सा अध्ययन किए थे। लेकिन आज हम लोग जो अध्ययन करने वाले हैं उनकी अलग-अलग शैलियों के अंतर्गत जो उपशैलियां हैं उनके बारे में अध्ययन करेंगे। यानी कि आज हम लोग हम लोग जो सबसे पहले अध्ययन करेंगे वो मेवाड़ शैली के बारे में अध्ययन करेंगे। हालांकि इससे पहले थोड़ा सा इंगित करा देना चाहता हूँ कि जो राजस्थानी शैलियों में अलग-अलग शैलियाँ थीं, जैसे कि मान लीजिए कि हम बात कर रहे हैं राजस्थानी शैली के अलग-अलग शैलियों की, तो इसमें एक तो था आपका मेवाड़ शैली, ठीक है, मेवाड़ शैली, बात समझ रहे हैं। दूसरा आपका था मारवाड़ शैली, मारवाड़ शैली, ठीक है। और तीसरा आपका है हड़ौती शैली, हड़ौती शैली, बात समझ रहे हैं। और चौथा है आपका ढूंढाड़ शैली, ढूंढाड़ शैली। अब इन शैलियों के अंतर्गत जो उपशैलियां हैं उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं। यानी कि हम आज विशेषतया मेवाड़ शैली के बारे में बात करेंगे। इसमें मेवाड़ शैली के अंतर्गत जैसे कि हम उदयपुर की बात करेंगे, उदयपुर की बात करेंगे और उसके साथ साथ हम नाथ द्वारा की बात करेंगे, नाथ द्वारा की बात करेंगे। इसमें इस स्पष्टता हम ये मतलब यही दोनों की बात करेंगे। इसके अलावा जो है इसमें देवगढ़ भी है, जो कि देवगढ़ में विशेष कुछ खास नहीं है, इसलिए उसकी बात नहीं करेंगे। बाकी बात रह गया जो है मारवाड़, हड़ौती और ढूंढाड़, इसको अगले जो है सेशन में किया जाएगा, क्योंकि मेवाड़ शैली ऑलरेडी जो है बड़ा है, तो आज हम सिर्फ और सिर्फ इसी के बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि मेवाड़ शैली के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो हम लोग जो है बात करने वाले हैं सबसे पहले मेवाड़ शैली, मेवाड़ शैली, और इसी मेवाड़ शैली में नाम है उसका उदयपुर, उदयपुर, ठीक है। हम जो है उदयपुर के बारे में चर्चा करते हैं। चलिए ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले इस मेवाड़ शैली का जो उपकेंद्र यानी कि उदयपुर तो है ही है, इनमें और भी हैं, जैसे कि शाहपुरा है, हम शाहपुरा भी कह सकते हैं, शाहपुरा, ठीक है, आपका शाहपुरा है, प्रतापगढ़ है, प्रतापगढ़ है, देवगढ़ है, अभी मैंने बोला ही था देवगढ़ है, नाथद्वारा है। बात समझ रहे हैं? इस तरह से अलग-अलग इनके उपकेंद्र हैं, ध्यान दीजिएगा। तो हम लोग सबसे पहले अभी उदयपुर के बारे में चर्चा कर रहे हैं। अभी हमने बोला था पिछले वाले क्लास में कि पंद्रहवीं सदी के प्रारंभ में मेवाड़ क्षेत्र में लघु चित्रों की रचना हुई, यानी कि शुरू हो गया था पंद्रहवीं सदी के आरंभ में, बात समझ रहे हैं। और इसी शैली का सबसे विकसित रूप पालम भागवत के चित्रों में देखने को मिलता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि सबसे विकसित रूप, विकसित रूप किसके चित्रों में देखने को मिलता है? पालम भागवत, पालम भागवत। इसका चित्रण कब हुआ था? 1555 एडी, यानी कि ईस्वी, ठीक है। इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले एक चीज और थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि ये जो मेवाड़ जगह था, यानी कि जो राज्य था मेवाड़, इस मेवाड़ राज्य की नींव जो सबसे पहले रखने वाले व्यक्ति थे, उन व्यक्ति यानी कि राजा का नाम था वापा रावल, यानी कि मेवाड़ राज्य की नींव, थोड़ा सा जिक्र कर दे रहे हैं, मेवाड़ राज्य की नींव, इनका नाम था वापा रावल, ठीक है, वापा रावल। इन्होंने जो है 728 ईस्वी में इसकी नींव रखी थी। थोड़ा सा इसको जिक्र मैंने इसलिए किया कि ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं भाई, इसको पढ़ने के पीछे एक रीजन है ना, अगर ये नींव ही नहीं रखे होते तो कहाँ से जन्म होता, तो इसलिए थोड़ा सा इनका भी जो है थोड़ा सा नाम होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए थोड़ा सा जिक्र करना बेहद हमको लगा कि हाँ जिक्र करना चाहिए। अब चलते हैं थोड़ा सा इनके मुद्दे की तरफ, आखिर है क्या मेवाड़ शैली, बात समझ रहे हैं। मेवाड़ जो है ना, ये पूरे राजस्थानी शैली का सबसे प्राचीनतम एक मतलब चित्रों के लिए प्राचीन केंद्र माना जाता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि मेवाड़ प्राचीनतम राजस्थानी शैली है, यानी कि हम कह सकते हैं कि इस सबसे पुराने मतलब सबसे पूरे शैलियों में ये जो है सबसे प्राचीनतम माना जाता है, ठीक है, शैली मानी जाती है, ठीक। उसके बाद और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि मेवाड़ शैली की जो उत्पत्ति हुई है, यानी कि इस शैली की उत्पत्ति जो हुई है वो उत्पत्ति 1605 ईस्वी के पहले हुई, यानी कि एडी के पहले हुई है।
के पहले हुई। सवाल ये लाइन में इसलिए लिखा हूं कि ये लाइन का सवाल आया हुआ था, ठीक है, इसलिए मैंने इसको जिक्र किया। और अभी मैंने बोला था कि 1605 ईस्वी के पहले का मतलब है कि 1555 में ही इस शैली की उत्पत्ति हो गई थी, यानी कि जहां पर हम पालम भागवत के चित्रों में देख सकते हैं इनके विकास को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर हम उत्कर्ष काल की बात करते हैं ना मेवाड़ शैली के, हम की उत्कर्ष काल की बात करते हैं, अगर हम उत्कर्ष काल की बात करते हैं तो ये उसका, इसका जो समय है वो 1600 से लेकर के 1700 एडी तक। अब ध्यान दीजिएगा, ये सिर्फ और सिर्फ मेवाड़ की बात हो रही है और पूरे राजस्थानी की जो बात होती है वो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो है 1600 से लेकर के 1900 ईस्वी तक, लेकिन यहाँ सिर्फ और सिर्फ मेवाड़ की बात हो रही है, कंफ्यूज मत होइएगा। ये उत्कर्ष काल है, यानी कि इसके जवानी का सीजन चल रहा था उस समय, इसके जो है चरम चरमोत्कर्ष की बात हो रही है, ठीक है। अब थोड़ा सा और आगे बात करते हैं कि सब वैसे अगर हम इसमें कुछ और जो प्राचीनतम ग्रंथों की बात करते हैं इस मेवाड़ शैली में, वो कुछ इस तरह से हैं। जैसे कि एक प्राचीनतम ग्रंथ यहाँ पर लिख दे रहे हैं, प्राचीनतम ग्रंथों में, प्राचीनतम ग्रंथों में देखिए कौन कौन से ग्रंथ हैं, अभी पता चल जाता है, पता चल जाएगा। इन प्राचीनतम ग्रंथों में एक है श्रावक पडिक्कम सूत चूर्णी, और कहीं कहीं जो है श्रावक प्रतिक्रमण सूत चूर्णी बोल, बोलते हैं, अलग अलग है। तो हम लिख रहे हैं सावग पडिक्कम सुत चूर्णी, ठीक है, सुत चूर्णी, और कहीं कहीं श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी होता है। ये चूर्णी है, ये चीड़ी नहीं है, चूर्णी है, ठीक है। इसका जो समय है ये है 1260 ईस्वी, ठीक है। ये सबसे प्राचीनतम ग्रंथ माना जाता है। उसके बाद जो दूसरे नंबर, नंबर ग्रंथ आता है वो है सुपासनः चर्यम, सुपासनः चर्यम, सुपासनः चर्यम। इसका जो समय है वो है 1423 ईस्वी, ठीक है। उसके बाद जो अगला ग्रंथ आता है वो है आपका चौर पंचाशिका, चौर पंचाशिका, ठीक। इसका समय है 1540 एडी, ठीक है। उसके बाद अगला जो आता है वो है पालम भागवत, भागवत, इसका समय है 1555, अभी ऊपर बताया गया है। मैं इसको लिख क्यों रहा हूं, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। सबसे प्राचीन अगर ग्रंथों में मानेगा तो यह है श्रावक पडिक्कम सुतचूर्णी। सेकंड नंबर आपका जो आता है सुपासनाचर्यम आता है। अब ये जो चौर पंचाशिका है इसके बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करिएगा। कहा जाता है कि मेवाड़ शैली का सर्वप्रथम उजला रूप इसी चौर पंचाशिका में देखने को मिलता है, यानी कि हम चित्रों के उजला रूप इसी शैली में देखने को मिलता है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद पालम भागवत जो ग्रंथ है ना, ये वाला, इसमें हम मेवाड़ शैली के यानी कि जो चित्र शैली है उनके हम विकसित रूप देखने को मिलते हैं। इसमें इसमें हम विकसित रूप देखने को मिलते हैं हमको। ये मेरे लिखने का मकसद यही था, इसलिए क्रोनोलॉजी में मैं लिखा हूँ कि समझने में थोड़ा सा आसानी रहे। आगे बढ़ते हैं। सबसे विकसित रूप बोल दिया गया पालम भागवत में दिखाई देते हैं। और इन पूरे शैलियों में यानी कि मेवाड़ शैली में जैसे कि श्रीमद् भागवत, रामायण, रागमाला, गीत गोविंद, नायक भेद भेद है ना, नायिका भेद जिसको बोलते हैं, इस तरह के चित्र सबसे पहले मेवाड़ शैली में ही चित्रित किए गए। यानी कि हम कह सकते हैं कि श्रीमद् भागवत, श्रीमद् भागवत, उसके बाद जो है रामायण, ठीक है, रागमाला, फिर आपका है गीत गोविंद, गीत गोविंद, ठीक है, फिर आपका है नायिका भेद, नायिका भेद, ठीक। ये सारे के सारे चित्र जो है ना सबसे पहले यानी कि सर्वप्रथम मेवाड़ शैली में ही में ही चित्रित हुए, ठीक है, चित्रित हुए। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, सवाल उठता रहता है बार बार कंफ्यूजन करने के लिए। आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है गुरु? आगे ये है कि एक और कुछ जो है कुछ विषयों पर आधारित चित्र इसमें मिलते हैं। जैसे वो विषय कौन से हैं, जैसे कि भक्तिरोपत्र, भक्तिरोपत्र, फिर उसके बाद जो है आपका पंचार व्योनोपत्र, पंचार व्योनोपत्र, ठीक है, बाण भेद्रोपत्र, बाण भद्रोपत्र, पंचांग ब्यौरो पत्र, बाण भद्रो पत्र और रागों पर आधारित पर आधारित। इन सब पर आधारित भी अमूर्त विषयों का चित्रण इसी शैली में हुआ है। इस बात को भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यानी कि इन सब पर आधारित अमूर्त विषयों का चित्रण हुआ है, चित्रण हुआ है। अमूर्त का मतलब वो वाला अमूर्त मत समझ लीजिएगा, अमूर्त अब्स्ट्रक्शन वाला अमूर्त मत समझ लीजिएगा। यहाँ विषय से संबंधित बात कर रहा है। जैसे कभी-कभी होता नहीं कि कोई काल्पनिक कहानी हो तो क्या है वो, मतलब कल्पना कल्पना किया गया है, कोई रियल चीज तो उठाया नहीं गया हो, बात समझ रहे हैं, उसकी बात कर रहा है। यानी कि इस तरह की चीजों पर भी यहाँ पर चित्रण हुए हैं। थोड़ा सा कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि यहाँ पर कहाँ अमूर्त आ जाएगा। सही बात है, इसमें थोड़ी ना अमूर्त हुआ है, लेकिन विषय से संबंधित बात कर रहा है, उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद अगला आगे बढ़ते हैं कि मेवाड़ शैली का जो प्रमुख केंद्र था उदयपुर था, ये पहले भी बात कर, कर दिया चुका है, इसलिए सबसे पहले उदयपुर हम लोग उठाए हैं, उसका मुख्य केंद्र था और सबसे प्राचीन केंद्र था, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इस शैली में मुख्य रूप से धार्मिक ग्रंथ विषयों पर चित्र बने हुए हैं और उन धार्मिक ग्रंथों पर में जो विषय चुने गए हैं उसमें जो है भगवान कृष्ण को नायक माना गया है। यहाँ लिख रहे हैं कि कृष्ण को नायक मानते हुए, नायक मानकर चित्रण हुआ है। ठीक है, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद कुछ और खास चीजें हैं कि मेवाड़ शैली के चित्रों में और एक खास बात यह है कि इनमें जो आकृतियां बनी हुई हैं, आकृतियां, ये जो आकृतियां बनी हुई हैं, ये आकृतियां मोटी एवं नाटी हैं, मोटी एवं नाटी हैं। ठीक है, और उनकी आंख जो है ना, इन आकृतियों के जो आंख है, आंख मीनाकारी, मीनाकृत, सॉरी मीनाकृत, मीनाकृत मतलब कि मछलियों की आंखों जैसा, मछलियों, मछलियों जैसा, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद कुछ पहचान करने के तरीके ये हैं आपके। अब थोड़ा सा हम इस पूरे मेवाड़ शैली के संरक्षण की बात करते हैं। संरक्षण यानी कि कौन-कौन से ऐसे राजा थे जिनके समय में इस तरह से कलाकृतियों को मतलब बढ़ावा दिया गया, किसके समय में ज़्यादा संरक्षण मिला आर्ट को लेकर के, है ना, उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं और क्रोनोलॉजी में पढ़ेंगे कि ये राजा आया तो इसके बाद कौन सा राजा है, फिर उसके बाद कौन सा राजा है, उसके समय में क्या क्या काम हुए। इस तरह से जब हम लोग समझेंगे ना तो थोड़ा सा वाकई में मज़ा आएगा समझने में इस बात को। और थोड़ा धीरे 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 करके अगर बाइट लेंगे ना, डोज लेंगे, तो थोड़ा बहुत ज़्यादा असरदार होगा। हड़बड़ हड़बड़ अगर कुछ भी करेंगे, घोल मेल करके पढ़ेंगे तो नहीं समझ में आएगा। इस तरह से मैं ढेर सारे लोगों को देखा हूँ वीडियो बनाते हुए, कई लोग क्लास लेते हैं, वो करते क्या है ना कि डायरेक्ट सवाल उठाते हैं और उसी में जो जो है हड़बड़ हड़बड़ करना कर शुरू कर देते हैं। उस बच्चे को तो कॉन्सेप्ट पता ही नहीं रहता है कि सवाल कर क्या रहे हैं, बोल क्या रहे हैं, कहाँ की बात कर रहे हैं। बस डायरेक्ट सवाल उठाया और क्वेश्चन कर दिया, धन्यवाद बोल के चला गया। ऐसे हमारा नियम नहीं भैया, हमारा नियम स्पष्टता ये है, शुरू से बता दिया हूँ कि जो भी मैं चर्चा करूँगा वो क्रोनोलॉजी में चर्चा करूँगा, स्पष्टता से चर्चा करूँगा, उसके बाद उससे संबंधित कुछ सवाल भी करते रहेंगे। ये मेरा नियम है। जिस तरह से मैं पढ़ा हुआ था उसी से मैं पढ़ा रहा हूँ, उसी तरह से। चलिए, ज़्यादा ज्ञान नहीं देना है क्योंकि आप लोग समझदार हैं, नहीं गरियाएंगे आप लोग, हमको पता है। अब हम लोग संरक्षण की बात करते हैं, यानी कि सबसे पहले हम संरक्षणों में राजा, यानी कि हम राजाओं के बारे में बात करते हैं। तो हम सबसे पहले जो है महाराणा कुंभा को उठाते हैं। इसमें पहले राजा आता है महाराणा कुंभा। देखिए एक, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, राजा तमाम आए गए हैं, ठीक है, लेकिन हम सारे राजाओं की बात नहीं कर रहे हैं। हमने पहले बोला है कि हम उन राजाओं की बात कर रहे हैं जिनके समय में कुछ कला संरक्षण हुए हैं, कुछ कलाकृतियां हुई हैं, जिनके समय में कुछ योगदान हुए हैं कलाओं के बारे में, उनके समय हम बात कर रहे हैं, उन्हीं लोगों के बारे में बात, बात कर रहे हैं। तो अब हम महाराणा कुंभा के बारे में बात करते हैं। इनका जो समय था वो 1433 से लेकर के 1468 ईस्वी तक का समय था। चौदह सौ, सॉरी, चौदह सौ तैंतीस से लेकर के चौदह सौ अड़सठ, सिक्सटी एट, इनका यह समय था। इनके बारे में अगर हम बात करते हैं तो इनका समय जो था स्थापत्य कला का स्वर्णयुग था। स्थापत्य कला का स्वर्णयुग था, ठीक है। और इन्होंने ही इस स्थापत्य कला के अंतर्गत जो मैं, मैंने बोला स्वर्णयुग था, क्यों स्वर्णयुग था? देखो, इन्होंने ही विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था, विजय स्तंभ का निर्माण करवाया, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए, ये जो विजय स्तंभ का निर्माण इन्होंने करवाया ये 1448 में करवाया चित्तौड़गढ़ में, ठीक है, चित्तौड़गढ़। और यह विजय स्तंभ किसको समर्पित है भाई? ये विजय स्तंभ जो है ना, ये विष्णु को समर्पित है, देखिए हम जो जो भी चीज़ें आ रही हैं लाइन पे, जो रास्ते में जो भी पड़ रहा है ना, हम सोचते हैं कि जो रास्ते में पड़े उसके बारे में डिटेल लेते जाओ, लेते जाओ, लेते जाओ, तब कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, ठीक है। विष्णु को समर्पित है। और ये स्तंभ जो है, ये स्तंभ सैंतीस दशमलव उन-, एक नौ मीटर ऊंचा है, यानी three seven one nine metre ऊंचा है, ठीक है। और इसके वास्तुकार जो थे वो सूत्रधर थे। वास्तुकार कौन था? सूत्रधर ये थे। ये सूत्रधर जयता नाम था उनका, पूरा लिख दे रहे हैं जयता, ठीक है, ये थे। अब देखिए महाराणा कुंभा के बारे में इतना कुछ खास है, आगे देखिए क्या खास है। ये जो है ना, संगीतज्ञ कला संरक्षक दोनों थे। महाराणा कुंभा जो है क्या थे? संगीतज्ञ भी थे और कला संरक्षक भी थे। कितने उदार व्यक्ति थे यार, देखने से मतलब पढ़ के ही लगता है कि ये लोग कितने महान थे। आज की तरह नहीं है, जय श्री राम बोले। उसके बाद जो है इनके द्वारा रचित ग्रंथ है, इन्होंने रचित रचा था संगीत राज, रचित ग्रंथ इनके द्वारा है, रचित ग्रंथ इनके द्वारा रचित ग्रंथ है संगीत राज, इन्होंने ही रचा था, मतलब लिखा था, ठीक है। उसके बाद कुछ और इनके बारे में है। इन्हीं के समय में, इन्हीं राजा के समय में ही गीत गोविंद, ठीक है, गीत गोविंद, बाल गोपाल स्तुति, बाल गोपाल स्तुति की रचना हुई है। गो-, बाल गोपाल स्तुति समझ में आ रहा है, कुछ याद आ रहा है ना? जैन शैली की बात हो रही है, उसी समय में जो है इन्हीं के समय में लिखा गया था, उसी समय की बात है, ध्यान दीजिएगा। अब देखिएगा अगला, ये तो रहे महाराणा कुंभा की बात। अब जो है दूसरा जो राजा आता है वो आते हैं आपके राजा भोजराज, जो कि गद्दी पर बैठते हैं राजा भोजराज, तो वो वैष्णव संप्रदाय का समर्थक रहते हैं। उनके समय में जो है इस तरह से कुछ चीज़ें रहती हैं, तो इनके बारे में जिस विशेष चर्चा नहीं करेंगे। अब हम बात करते हैं उदय सिंह की बात। इनके बाद हम उदय सिंह की बात करते हैं, थोड़ा बहुत इनके भी समय में काम हुआ है। उदय सिंह, उदय सिंह में क्या हुआ है कि इन्होंने जो है उदयपुर की स्थापना की। जो उदयपुर पढ़ रहे हैं ना, इन्होंने स्थापना किया था, उदयपुर की स्थापना की।
अब मन में यही चल रहा होगा तब तो वापा रावल कौन थे भाई, इससे पहले तो वापा रावल के बारे में पढ़े हैं। अरे मेरे बच्चे, वापा रावल ने मेवाड़ की स्थापना किया था, उस मेवाड़ के अंतर्गत जो है उदयपुर है। कितनी बार बोल रहा हूं कि मेवाड़ शैली के अंतर्गत जो केंद्र है उदयपुर, उसके बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है। मेवाड़ अलग है, उदयपुर अलग है, और दोनों के एक ही मतलब एक पूरा होल है, होल है मेवाड़। उस मेवाड़ के अंतर्गत उदयपुर है, नाथद्वारा है, देवगढ़ है। बात समझ रहे हो? तो इस उदयपुर की स्थापना किसने किया? उदय सिंह ने किया। उसके बाद जो है इनके समय में भागवत पुराण का चित्रण हुआ, भागवत पुराण का चित्रण हुआ इनके समय, चित्रण हुआ इन्हीं के समय में। और इसका चित्रण जो है नाना राम द्वारा किया गया। एक नाना राम कलाकार था, नाना राम कलाकार था, इन्होंने ही चित्रण किया। और कब किया था? 1540 ईस्वी में किया था। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद जो है जो अगला राजा आता है उदय सिंह के बाद तीसरे नंबर का, देखिए बीच बीच में कितनी बार बोला हूँ कि बीच बीच में और भी राजा आए हुए हैं, हम उन्हीं राजा की बात कर रहे हैं जिन्हों समय में कला का संरक्षण प्राप्त हुआ है। बस कौन किसको तलवार घोंपा, कौन किसको हराया है, उससे हमसे नहीं मतलब है। इससे मतलब कब होगा? जब अगला कभी सेटअप मेरा तैयार हो जाएगा तब हम बात करेंगे, उनके पॉलिटिकल व्यू भी देखेंगे, अलग-अलग डायनेस्टीज के उनके पॉलिटिकल व्यू देखा जाएगा। फिर उसके बाद जो है किस किस तरह से उनकी कूटनीतियाँ से सारी चीज़ों पे चर्चा होगी। फिलहाल अभी एग्जाम क्रैक करना है, इसलिए जो है सोचा गया है कि थोड़ा सा मेन मेन पॉइंट पे बात किया जाए जो सवाल किए जाते हैं, ठीक है। हम जो है बात करते हैं तीसरे नंबर पे महाराणा प्रताप की। महाराणा प्रताप, इनकी बात करते हैं, ठीक है। ये भी मेवाड़ शैली के राजा थे। इनकी राजधानी जो थी वो इन्होंने अपनी राजधानी चावंड को बनाया, यानी कि चावंड को राजधानी बनाया इन्होंने, बनाया, ठीक। और इन्हीं के समय से जो है ना मुगल शैली से प्रभावित कृति, यानी कि मुगल शैली का प्रभाव पड़ने लगा था। ढोला मारू का चित्रण हुआ, यानी कि इन्हीं के समय में जो है ढोला मारू चित्रण हुआ, ठीक है। ये ढोला मारू मुगल शैली से प्रभावित है, मुगल शैली से प्रभावित है, ठीक। और ये सबसे प्राचीनतम चित्र माना जाता है ढोला मारू का। और एक ढोला मारू है जो कि अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो ये जो ढोला मारू है सबसे प्राचीनतम कृति मानी जाती है। यहाँ लिख दे रहे हैं प्राचीनतम कृति है, ये प्राचीनतम कृति मानी जाती है और इसका जो चित्रण हुआ है वो पंद्रह सौ बानवे में हुआ, ठीक है। और ये चित्र जो है नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली में है, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद अगला जो राजा आता है अमर सिंह, चौथे नंबर पे। अमर सिंह के बारे में देखो भाई, अमर सिंह, ठीक है। अमर सिंह के समय में जो है रागमाला का चित्रण हुआ, रागमाला का चित्रण हुआ, ठीक है। और किसके द्वारा? निसारदीन के द्वारा। निसारदीन ही तो कलाकार था इस शैली का, अभी आगे चर्चा करेंगे। निसारदीन के द्वारा चित्रण हुआ और ये चित्रण जो है चावंड में हुआ। चावंड जहाँ जो कि महाराणा प्रताप की राजधानी थी, चावंड में हुआ। ये वंड है, ये हुआ है, चावंड में हुआ इसका निर्माण, ठीक है। और इस पर भी, इस वाले पे भी जो है मुगलिया प्रभाव है, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सवाल पूछता है कि अमर सिंह के समय में जो रागमाला का चित्रण हुआ, किस, उस पर किस का प्रभाव है, तो है सब जवाब हो जाएगा आपका मुगलिया प्रभाव। किसने चित्रित किया? निसारदीन। कहाँ पर चित्रण हुआ? चावंड में, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिए, ये अगर नहीं स्पष्ट हो रहा है तो इसको मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ चावंड, ठीक है। चलिए ये है। उसके बाद जो है आगे हम ध्यान देते हैं, अगला जो राजा आता है वो आते हैं आपके राजा कर्ण सिंह। इनके समय में देख लेते हैं, पाँचवें नंबर में है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका भी समय। आते हैं पाँचवें नंबर पे आपके राजा कर्ण सिंह, ठीक है। इनके एक समय में जो है स्थापत्य कला का निर्माण ज़्यादा हुआ है। स्थापत्य कला में अगर हम देखते हैं तो जैसे कि जनाना महल और मर्दाना महल इन्हीं के समय बना, ठीक है। उसके बाद अगला जो राजा आता है छठवें नंबर पे, वो है राजा जगत सिंह। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, पूरे मेवाड़ शैली में इसका संरक्षण बहुत मायने रखता है। राजा जगत सिंह इंपॉर्टेंट यहाँ लिख दे रहा हूँ, ये थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा इसके बारे में। चलिए राजा जगत सिंह के बारे में थोड़ा जानते हैं। इनके समय में रागमाला का चित्रण हुआ, रागमाला का चित्रण हुआ। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इससे भी पहले रागमाला का चित्रण हुआ था, जो कि सबसे प्राचीन रागमाला का बोला जाता है, जैसे अमर सिंह के समय में हुआ था। ध्यान दीजिएगा ये, ठीक है, ऊपर वाला अमर सिंह के समय में नहीं, ये वाला, ये तो ढोला मारू है, ठीक है, यानी कि ये वाला रागमाला जो है अमर सिंह के समय में, ये सबसे प्राचीन माना जाता है। अब जो है राजा जगत सिंह के बारे में जो रागमाला हम पढ़ रहे हैं उसका चित्रण हुआ है। इस, ये इसका जो संरक्षण है ना, यानी कि जो अभी संग्रहित है, ये नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली में संग्रहित है। और इसका जो चित्रण हुआ है वो है 1628 ईस्वी ईस्वी में चित्रण हुआ है। और उसके साथ साथ इसमें एक और चित्र प्राप्त हुआ है, रसिक प्रिया, रसिक प्रिया, ठीक है, ये चित्रण हुआ 1630 ईस्वी में। फिर इसके अलावा एक और चित्र है भागवत पुराण, भागवत पुराण, ठीक है, इसका चित्रण जो है साहब, साहिबदीन या साहबदीन ने किया, साहिबदीन या साहबदीन ने किया। और ये जो है बीकानेर में संग्रहित है, बीकानेर में संग्रहित है, ठीक है। और उसके बाद जो है एक और चित्र है जिसका नाम है रामायण। रामायण का चित्रण जो है मनोहर ने किया, मनोहर ने किया। और ये जो है संग्रहित है Prince of Wales museum, Prince of Wales museum Mumbai, ठीक है, मुंबई में है। उसके बाद जो है इस समय के प्रमुख कलाकार के नाम ले रहे हैं, जो प्रमुख कलाकार थे इनके समय के प्रमुख कलाकार किसके समय के, राजा जगत सिंह के समय के, जैसे कि साहबदीन और मनोहर थे, साहिबदीन, मनोहर, ठीक है। उसके बाद जगत सिंह ने अपने राजमहल में चितेरों की ओबरी नामक एक कला वीथिका भी खोला था। इन्होंने अपने राजमहल में, यानी कि राजमहल में चितेरों की ओबरी, चितेरों की ये राह है, चितौरों की ओबरी नामक कला वीथिका, वीथिका खोला था इन्होंने, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, अपने महल में ही। और इनके समय में मेवाड़ शैली का चरमोत्कर्ष स्वरूप हम देखते हैं। जो मेवाड़ शैली था इनके समय में वो क्या थी, चरमोत्कर्ष थी, चरमोत्कर्ष थी, यानी कि यवन पे थी, ध्यान दीजिएगा। तो ये रहे राजा जगत सिंह के कुछ हुलिया, ठीक है। उसके बाद अगला जो राजा आता है सातवें नंबर का, वो महाराणा राज सिंह, महाराणा राज सिंह आते हैं। हम महाराणा राज सिंह के बारे में अगर हम बात करेंगे तो कुछ खास तो नहीं है, लेकिन देख लेते हैं। महाराणा राज सिंह बहुत बड़ा काम कर गए थे, जो कि वो था श्रीनाथ जी की मूर्ति स्थापित किए थे इन्होंने सिहाड़ में। श्रीनाथ जी की मूर्ति इन्होंने स्थापित किया, कहाँ पर किया थे? सिहाड़ में, ठीक है। उसके बाद जो है इन्होंने जो है कुछ चित्रण करवाया था, वो चित्रण जैसे कि है सूकर क्षेत्र महात्म्य नामक चित्रण करवाया था, जैसे कि नाम है इसका सूकर क्षेत्र महात्म्य नामक इन्होंने चित्रण करवाया था, चित्रण करवाया। और इसका जो चित्रण करवाया किए थे वो कलाकार थे साहिबदीन। साहिबदीन तो यार बहुत काम किए हैं इस शैली में, इसलिए बोला जाता है कि मेवाड़ शैली के सबसे प्रसिद्ध कलाकार कौन था? साहिबदीन था, ठीक है। साहिबदीन ने 1655 ईस्वी में इसका चित्रांकन किया था और इस समय ये जो चित्र है ना वो सरस्वती भंडार उदयपुर में संग्रहित है। सरस्वती भंडार, एक मिनट, सरस्वती भंडार उदयपुर, यहीं पर जो है संग्रहित है, ठीक है। उसके बाद जो है इन्होंने एक और चित्र का निर्माण करवाया है जिसका नाम है भ्रमण गीत। भ्रमण गीत, इसका निर्माण जो है सोलह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ, ठीक है। अब जो है अगले राजा की बात करते हैं, इनके बाद जो आते हैं वो आठवें नंबर पे जिनका नाम है राजा जय सिंह। राजा जय सिंह, ठीक है, या फिर इन्हीं को बोलते हैं महाराणा जय सिंह, एक ही नाम है। तो राजा जय सिंह के बारे में पढ़ते हैं। इनके समय में चित्रण जैसे कि गोवर्धन धारण है, चित्र गोवर्धन धारण इन्होंने बनवाया है, गोवर्धन धारण इनके समय में चित्रित हुआ। ये गोवर्धन धारण जो है भारत कला भवन में है, भवन में है, इस समय देख सकते हैं जाकर के। और लघु चित्रों का निर्माण सबसे अधिक इन्हीं के समय में हुआ, लेकिन जो बोलते हैं ना कि उसमें जो बारीकियां होती हैं, कुछ सुंदरता होते हैं, उसके मामले में बहुत डाउन था। हाँ, ये कह सकते हैं कि लघु चित्रों का निर्माण सबसे अधिक हुआ, लेकिन उनके बारीकियों के बारे में कुशलता बहुत कम देखने को मिलता है, बस इतना ध्यान दीजिएगा। उसके बाद जो है अगला राजा आता है नौवें नंबर पर, जिसका नाम था महाराणा संग्राम सिंह। महाराणा संग्राम सिंह, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं महाराणा संग्राम सिंह के बारे में। तो चित्रों में मुगल प्रभाव अधिक दिखता है इनके समय में। इनके समय में चित्रों में मुगल प्रभाव अधिक दिखता है, ठीक है, दिखता है। और बिहारी सतसई नामक चित्र जो बना हुआ है इन्हीं के समय का है, यानी कि बिहारी सतसई का चित्रण इन्हीं के समय हुआ, जो कि इस समय जो है ये सरस्वती भंडार उदयपुर में ये भी संग्रहित है, उदयपुर में है, ठीक है। और उसके बाद इन्हीं के समय में जो है मुल्ला दो प्याजा, मुल्ला दो प्याजा इन्हीं के समय चित्रित हुआ। इसके अलावा जो है कलीला दमना, इसी को कलिया दमन भी बोलते हैं, कलीला दमना इन्हीं के समय चित्रित हुआ, जो कि नूरुद्दीन ने चित्रित किया। नूरुद्दीन, ध्यान दीजिएगा, नूरुद्दीन इस शैली के कलाकार तो नहीं थे विशेषतया, लेकिन हो सकता है कि इससे पहले वो किए हों। नूरुद्दीन को हम बीकानेर में पढ़ेंगे, ठीक है, खास तौर पे। तो इसलिए जो है इस, इस समय भी ये मतलब इनके चित्र कुछ मिले हुए थे एक तो दो तो इसलिए जो है बोल दे रहा हूँ कि नूरुद्दीन ने चित्रित किया। तो ये जो है खास तौर पे बीकानेर के कलाकार थे। अभी हम जो आगे पढ़ेंगे, ठीक है, बीकानेर के ये कलाकार थे, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। फिर अगला जो राजा आता है उस राजा का नाम रहता है महाराणा हम्मीर सिंह। चलो आगे बढ़ते हैं। इनका रहता है नाम महाराणा हम्मीर सिंह, ठीक है। इनके समय में कुछ पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। इनके समय में जो चित्रण हुए हैं ना, वो बड़े पन्नों पर चित्रण होना शुरू हो गए थे, यानी कि इनके समय में चित्रण बड़े पन्नों पर होना शुरू हुए, बड़े पन्नों पर शुरू हुए, ठीक है। और शिकार व त्योहार पर ज़्यादा चित्रण बने हैं इनके समय में, शिकार व त्योहार पर चित्रण ज़्यादा हुए हैं, ठीक है। ये कुछ खास इनके समय में दो विशेषता है। उसके बाद जो है अगला जो रा-, राजा आता है नेक्स्ट वाला, अ, ग्यारहवें नंबर का, महाराजा भीम सिंह आते हैं, महाराजा भीम सिंह, ठीक है। इनको थोड़ा सा देखते हैं क्या है। ये महाराजा भीम सिंह कहा जाता है कि शैली के दृष्टिकोण से कि ये मेवाड़ का अंतिम राजा था। ये मेवाड़ का, सॉरी, मेवाड़ का अंतिम राजा था, ठीक है, मेवाड़ का अंतिम राजा था। और अंग्रेजों से ये जो है ना संधि किया था, अंग्रेजों से संधि किया था, मिला जुला था कहने का मतलब, ठीक है। पहले से ही जो है तीन पाँच था जो भी था। इसके समय में भित्ति चित्रण अधिक हुए हैं, भित्ति चित्रण क्या हुए हैं इनके समय में, अधिक हुए हैं, ठीक है, अधिक हुए हैं, ठीक। और इन्हीं के समय का प्रसिद्ध चित्र जो है मीरा, एक अच्छा खासा प्रसिद्ध चित्र इन्हीं के समय में है, लिख दे रहे हैं प्रसिद्ध चित्र मीरा, इसका चित्रण हुआ है, मीरा नामक चित्र है, नाम है टाइटल इसका, और इसका चित्रण भक्ता ने किया है, ठीक है, भक्ता नामक कलाकार था। और ये चित्र जो है इस समय राजकीय संग्रहालय, राजकीय संग्रहालय उदयपुर में है, उदयपुर में है, ठीक, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं कि इसमें प्रमुख कलाकारों की भी थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं और उसके साथ साथ, अ, उनमें कुछ अलग-अलग जो चित्र प्राप्त हुए हैं उनको भी थोड़ा संक्षिप्त में देख लेते हैं। यानी कि हम यहाँ कह सकते हैं कि प्रमुख कलाकार, अभी इससे पहले चर्चा हुआ है प्रमुख कलाकारों में कौन-कौन था। एक तो थे साहिबदीन, साहिबदीन या साहबदीन, ठीक है। एक तो बड़ी समस्या ये है ना कि इंडियन आर्ट हिस्ट्री में अगर कोई भी किसी के बारे में पढ़ोगे ना तो बहुत ज़्यादा डिटेल मिलता भी नहीं है। किताबों में अगर मिलता है तो वो झोल मोल टाइप का दिखता है, कोई कुछ और बता रहा है, कोई कोई और, कोई कुछ और बता रहा है, किसी के नाम कुछ और है, किसी के डेट ऑफ बर्थ किसी का और है, कहीं और है, फिक्स नहीं है। ये समस्या वेस्टर्न आर्ट में नहीं मिलता है। वेस्टर्न आर्ट में ना जो काम किया गया है ना बहुत क्लियर करके काम किया गया है, कट टू कट। अभी इंडिया में जो है बहुत झोल है, रहेगा भी। और उसके बाद जो है साहिबदीन के अलावा जो है हम अगला जो कलाकार देखते हैं मनोहर है, ठीक है, भक्ता भी है इसमें <laughs> भक्ता और नाना राम, ठीक है, नाना राम। तो ये जो है प्रमुख कलाकार हैं और इनमें इनके अलावा जो है हम थोड़ा सा देख लेते हैं प्रमुख कलाकृतियों के बारे में। प्रमुख कलाकृतियां, ठीक है, इनके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। एक नंबर एक है मारू रागनी, बहुत फेमस चित्र है भाई, ध्यान दीजिएगा। इसको साहिब दीन ने बनाया, साहिब दीन ने बनाया है और 18वीं सदी में बनाया है इन्होंने, ठीक है। टेम्परा में है, पहले बोला गया है ना कि राजस्थानी शैली के जितने भी चित्र बने हुए टेम्परा में है, और नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली में है ये चित्र संग्रहित। और इस चित्र के बारे में अगर देखोगे ना तो ऊंट जो है रेगिस्तान में एकदम पूरा गतिमान है, ऊंट रेगिस्तान में गतिमान है और ऊंट पर जो है वो राजा व रानी बैठे हुए हैं और एक अंगरक्षक है जो ऊंट के आगे चल रहा है और दो और अंगरक्षक हैं जो ऊंट के साइड में चल रहे हैं और उसी दोनों के सामने एक सफ़ेद कुत्ता है। इस तरह से कुछ मतलब इस चित्र में दिखाया गया है। और सभी मानव कृति यानी कि जो अंगरक्षक हैं या फिर राजा हैं उनके जो पगड़ी है ना, मुगलिया पगड़ी है पहने हुए हैं, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो है दूसरा जो चित्र मिलता है वो है भागवत पुराण। भागवत पुराण इसको साहिबदीन ने बनाया है, इसे भी, इसे भी साहिबदीन ने बनाया है, 1648 ईस्वी में बनाया है इसको, ठीक है, बताया गया पहले भी। और इसके अलावा नाना राम भी जो है पहले ही बनाया था इससे, ठीक है। उसके बाद जो है तीसरे नंबर में है जैसे कि रसिक प्रिया, रसिक प्रिया को भी साहिबदीन ने बनाया है, सोलह सौ तीस ईस्वी में, ठीक है। चावंड रागमाला एक है, चावंड रागमाला, ठीक है। इसको भी जो है साहिब दीन व निसार दीन दोनों लोग मिलके बनाए हैं, साहिब दीन व निसार दीन, ये दोनों लोग मिलके बनाए हैं, ठीक है। उसके बाद एक और चित्र है रामायण, इसको मनोहर ने बनाया है, ठीक है, सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में। प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम में है, प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम में है मुंबई में, ठीक है। उसके बाद जो है मीरा है, मीरा को भक्ता ने बनाया है, ठीक है। राजकीय संग्रहालय उदयपुर में है। फिर उसके बाद जो है एक सूकर क्षेत्र महात्मा साहिबदीन ने बनाया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लेकिन लिख दे रहा हूँ, सूकर क्षेत्र महात्मा, इसको भी साहिबदीन ने बनाया है, ठीक है, साहिबदीन ने बनाया है, ठीक। ये रहे आपके मेवाड़ शैली, ठीक है। यानी कि मेवाड़ शैली में क्या था, उदयपुर, ठीक है, मेवाड़ शैली में उदयपुर था। अब कहोगे कि भाई इसके आगे तो नाथद्वारा भी है, उसमें भी चर्चा कर लिया जाए, बिल्कुल चर्चा कर लिया जाए, इसलिए कि बहुत छोटा है नाथद्वारा, तो कंप्लीट ही कर देते हैं उसको, जो है छोड़ना के कोई ज़रूरत नहीं है। तो नाथद्वारा में अगर हम चर्चा करते हैं, यानी कि अगला जो है मेवाड़ शैली का, वो शैली है नाथद्वारा, नाथद्वारा शैली। चलिए इसके बारे में चर्चा करते हैं थोड़ा सा, बहुत थोड़ा है। कहा जाता है कि ये जो नाथद्वारा है ये उदयपुर से तकरीबन 48 किलोमीटर दूर राजसमंद जिले में है। हम कह सकते हैं कि ये उदयपुर से, उदयपुर से 48 किलोमीटर दूर, 48 किलोमीटर दूर राजसमंद जिले में है, राजसमंद जिले में है, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसके बाद <clears throat> ये तो पता ही है कि नाथद्वारा को जो है इसी के अंतर्गत रखा जाता है, मेवाड़ शैली के अंतर्गत, कंफ्यूज मत होइएगा। 10 फरवरी सोलह सौ बहत्तर ईस्वी को सिहाड़ गांव में श्रीनाथ जी के स्वरूप की स्थापना जो है महाराणा राज सिंह ने किया था। अभी मैंने इससे पहले चर्चा किया है, तो इसके बारे में यहाँ पर बताने की जरूरत नहीं है। ये किस लिए प्रसिद्ध है? ये पिछवाई के चित्रण के लिए प्रसिद्ध है, इसके बारे में जानना जरूरी है। पिछवाई, पिछवाई चित्रण के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, ये है। और ये जो पिछवाई चित्रण होता है ना, ये श्रीनाथ जी के स्वरूप के पीछे एक सज्जा युक्त बड़े आकार के कपड़े के पर्दे पर चित्रण बनाया जाता है, तो उन्हीं के पीछे यूज किया जाता है, ये सबको पता है। और श्रीनाथ जी के मंदिर में यूज होता है, लिख दे रहे हैं ये पिछवाई चित्रण जो है श्रीनाथ जी के पिछवाई जो है श्रीनाथ जी के मंदिर में यूज होता है, प्रयोग होता है। ठीक है, ये है पिछवाई पर चित्रण जो है, जो होता है ना, वो जो पिछवाई पर चित्रण होता है वो चटक रंगों से चित्रण होता है, इस पर चित्रण होता है। और उसके बाद जो है टेम्परा माध्यम में होता है, ये तो बताया गया है, टेम्परा में होता है, कपड़े पर किया जाता है। ठीक है, कपड़े पर किया जाता है। और उसके बाद जो है इस शैली में जो है ना, यानी कि नाथ द्वारा में जो सबसे अधिक चित्रण पाया जाता है वो केले के वृक्ष की अधिकता है उस चित्रण में, केला के वृक्ष के अधिकता है। ठीक है, और उसके बाद जो है इस चित्र में जो है, इस, इस शैली के चित्रों में जो भी चित्रण हुए हैं उसमें हरा व पीले रंग का अधिकता है, हरे व रंग की अधिकता है। ठीक है, ये है आपके नाथ द्वारा, बस थोड़ा ही है, ज़्यादा नहीं है। इंपॉर्टेंट था आपका उदयपुर। तो ये आपके कुछ इस तरह से रहे। फिर अगला जो हम लोग क्लास करेंगे वो मेवाड़ शैली के आगे वाला, यानी कि जो मेवाड़ के बाद मारवाड़ आता है उसके बारे में चर्चा करेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही है।